Art and education में आप सभी का स्वागत है। आज हम सातवीं कक्षा की प्रश्नावली 9.1 परिमेय संख्याओं के सवाल करेंगे। पहला सवाल है, निम्नलिखित परिमेय संख्याओं के बीच में पाँच परिमेय संख्याएँ लिखिए। सवाल करने से पहले हमें यह जानना जरूरी है कि परिमेय संख्याएँ क्या होती हैं। परिमेय संख्याएँ, इनको हम इंग्लिश में Rational Number कहते हैं। परिमेय संख्याएँ क्या होती हैं? वे सभी संख्याएँ जिनको हम भिन्न के रूप में यानी फ्रैक्शन के रूप में लिख सकते हैं, वो सभी संख्याएँ परिमेय संख्याएँ होती हैं, जिसमें भिन्न को हम लिखते हैं अंश बटा हर के रूप में, यानी कि p बटा क्यू के रूप में अगर कोई भी संख्या है तो वो एक Rational Number यानी परिमेय संख्या कहलाएगी। लेकिन इसमें एक शर्त ये है कि क्यू ज़ीरो नहीं होना चाहिए। परिमेय संख्या के कुछ कुछ एग्जाम्पल बता रहा हूँ मैं, जैसे एक, दो, तीन बटे पाँच, चार बटे सात, नौ बटे चार, जीरो और कई उदाहरण हैं जिनको हम बटे में लिख सकते हैं। इनको भी हम जीरो को भी जीरो बटा एक लिख सकते हैं, दो को दो बटा एक लिख सकते हैं, एक बटा एक। इसका मतलब ये हुआ, जिन संख्याओं को भी हम p बटा क्यू के रूप में लिख सकते हैं वो सभी परिमेय संख्याएं हैं, बशर्ते क्यू जीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम जीरो से किसी भी रकम को भाग नहीं कर सकते। सात बटा जीरो है तो हम इसको डिवाइड नहीं कर सकते। तो चलिए करते हैं आज के सवाल। पहला सवाल है, माइनस एक और जीरो के बीच में पाँच परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। बीच की संख्या निकालने का हमारे पास एक सूत्र होता है। अगर किन्हीं दो संख्याओं के बीच में से एक संख्या निकालनी है, जैसे तीन और पाँच के बीच की संख्या निकालनी है, तो इसके बीच की संख्या होगी चार। तो इसके निकालने का एक, एक सूत्र होता है, बीच की संख्या बराबर पहली संख्या जमा दूसरी संख्या और इसका एक बटा दो।
तीन जमा पाँच, इसका हो गया एक बटा दो, एक बटा दो गुणा में पाँच और तीन आठ, दो चौके आठ, चार। तो बीच की संख्या हमारी आ गई चार। ये तो था एक संख्या निकालने का फार्मूला। अब इस सवाल में हमने पांच संख्याएं निकालनी है। तो पांच संख्याएं निकालने के लिए पहले तो हम इसको परिमेय संख्या के रूप में यानी कि भिन्न के रूप में लिखेंगे। तो इसको तो हम लिख सकते हैं माइनस एक बटा एक और इसको लिख सकते हैं जीरो बटा एक। अब हमने जितनी भी संख्याएं निकालनी हो उस रेशो में हम इनको ऊपर नीचे गुणा करके इसके हर बराबर करेंगे। तो अब हमने यहाँ पांच परिमेय संख्याएं निकालनी है, तो हम क्या करेंगे, इसको भी छः से अंश और हर को मल्टीप्लाई कर देंगे और इसको भी छः से मल्टीप्लाई कर देंगे। ये आ गया हमारा माइनस का छः बटा में छः, ये आ गया जीरो, छः गुणा में जीरो जीरो, जीरो बटा में छः। अब नीचे हर समान है तो इनके बीच की जितनी संख्याएं होंगी वो सभी परिमेय संख्याएं इनके बीच की होंगी। तो ये माइनस छः बटा छः है तो ये हो गया माइनस पाँच बटा छः, माइनस चार बटा छः, माइनस तीन बटा छः, माइनस दो बटा छः, माइनस एक बटा छः। तो ये एक दो तीन चार पाँच हमारी इनके बीच की परिमेय संख्याएं आ गई। तो हमारा आंसर हो गया माइनस पाँच बटा छः, माइनस चार बटा छः, माइनस तीन बटा छः, माइनस दो बटा छः और माइनस एक बटा छः। इनको हम अगर चाहें तो जो संख्याएं कट रही हैं उनको काट भी सकते हैं। दूसरा सवाल है माइनस दो और माइनस एक के बीच की परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। इस सवाल को भी हम पहले परिमेय संख्या में लिखेंगे। इसको लिखेंगे माइनस दो बटा एक और इसको लिखेंगे माइनस एक बटा एक। अब हमने इनके बीच में पांच परिमेय संख्याएं निकालनी है, तो उसी तरह हम इसको भी अंश और हर को माइनस दो गुणा में छः बटा एक गुणा में छः माइनस एक बटा एक गुणा में छः बटा छः माइनस बारह बटे छः और ये हो गया माइनस छः बटा छः। अब इनके बीच की संख्याएं हम निकालेंगे, इनके बीच की संख्याएं आ जाएंगी।
माइनस ग्यारह बटे छः, माइनस दस बटा छः, माइनस नौ बटा छः, माइनस आठ बटा छः और माइनस सात बटा छः। ये एक, दो, तीन, चार, पाँच इनके बीच की संख्याएँ आ गई। इनको चाहें तो हम काट के भी लिख सकते हैं। माइनस ग्यारह बटे छः, ये दो पे कट जाएगा, माइनस पाँच बटे तीन, ये तीन पे कट जाएगा, माइनस तीन तीन नौ, तीन दूनी छः, ये दो पे कट जाएगा, माइनस चार बटे तीन और ये माइनस सात बटे छः। तीसरा सवाल है, माइनस चार बटे पाँच और माइनस दो बटा तीन के बीच की पाँच परिमेय संख्याएँ लिखिए। तो इसमें हम हर बराबर करेंगे तो इसको हम माइनस चार बटे पाँच को नौ बटा नौ से गुणा कर देंगे, नौ पंजे पैंतालीस हो जाएगा और माइनस दो बटा तीन को पंद्रह बटे पंद्रह से कर देंगे तो पंद्रह तीन पैंतालीस हो जाएगा। तो ये आ गया हमारा माइनस का छत्तीस बटे पैंतालीस, ये आ गया पंद्रह दूनी तीस, माइनस का तीस बटे पैंतालीस। अब इनके बीच की संख्याएँ निकाल लेंगे हम। माइनस तीस, छत्तीस के बाद माइनस पैंतीस बटे पैंतालीस, माइनस चौंतीस बटे पैंतालीस, माइनस तैंतीस बटे पैंतालीस, माइनस बत्तीस बटे पैंतालीस और माइनस इकतीस बटे पैंतालीस। तो ये बीच की पांच संख्याएं आ गई। अगर जो कटती हैं वो तुम आप काट भी सकते हो और नहीं तो हम ऐसे कैसे भी आंसर लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है, माइनस एक बटा दो और दो बटा तीन के बीच की हमने पांच परिमेय संख्याएं निकालनी है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहला काम नीचे के हर समान करेंगे और ऐसे अंक से गुणा करेंगे कि हमें बीच की संख्याएं भी प्राप्त हो जाए। ये माइनस एक बटा दो है और ये दो बटा तीन है। अगर हम इसको तीन बटा तीन से गुणा कर दें और इसको दो बटा दो से गुणा कर दें तो हमारा हर आ जाएगा छः। तो ये हो गया माइनस का तीन बटा छः, ये हो गया चार बटे छः। अब हमने इनके बीच की संख्याएं निकालनी है तो माइनस का है ये प्लस का है, तो माइनस तीन के बाद आता है माइनस दो बटा छः, माइनस एक बटा छः, जीरो बटा छः, एक बटा छः, दो बटा छः, एक दो तीन चार पाँच होगी। हम एक छः भी निकाल सकते हैं, तीन बटा छः भी लिख सकते हैं, लेकिन हमें नहीं पाँच ही निकालनी है। तो ये आ गई संख्याएं। और इनको अगर हम किसी को काटना चाहें तो काट सकते हैं, इसको काटना चाहें तो माइनस एक बटा तीन हो गया, ये माइनस एक बटा छः, ये जीरो, एक बटा छः और ये हो गया दो तीन छः, एक बटा तीन।
तो आज हमने प्रश्नावली 9.1 के पहले सवाल के सभी भाग किए हैं और अगली वीडियो में हम दूसरा और तीसरा सवाल करवाएंगे।